दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से हम जो है घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन के द्वारा सुकन्या समृद्धि योजना में जमा किए हुए पैसों को जो है बैलेंस को किस तरह से चेक कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा कि किस तरह से आप जो है अपने बैलेंस को जो है ईजिली चेक कर सकते हो। तो इसके लिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। वह वीडियो में बताए हुए प्रोसीजर को फॉलो करते हुए आप भी अपने Sukanya Samriddhi Account में जमा किए हुए पैसों को जो है चेक करें। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। अकाउंट का बैलेंस व मिनी स्टेटमेंट चेक करने के लिए आपके पास चाहे लैपटॉप हो या फ़ोन हो, इसमें जो भी ब्राउज़र यूज कर रहे हो ब्राउज़र के सर्च बॉक्स को ओपन करना है और आपको इंडिया पोस्ट जो है इसमें टाइप कर लेना है। जैसे ही आप इंडिया पोस्ट टाइप करोगे इस तरह से पोस्ट ऑफिस की जो है वेबसाइट आपके सामने खुल के शो हो जाएगी। इसमें देख सकते हो जो फर्स्ट वाला लिंक है government of India department of post, जो फर्स्ट वाला लिंक है इंडिया पोस्ट का, इसी लिंक के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और जो है इसी के द्वारा हम इजीली अपने जो है अकाउंट का बैलेंस व मिनी स्टेटमेंट पता कर लेंगे। तो जैसे ही आप करोगे इस तरह का ऑप्शन आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हो एक ऑप्शन है बैंकिंग एंड रेमिटेंस। इस बैंकिंग एंड रेमिटेंस के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही फिर मेरे सामने जो है नेक्स्ट पेज इस तरह से खुल के शो हो जाएगा। इसमें जो ई पासबुक का ऑप्शन दिया हुआ है, ई पासबुक के ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं ई पासबुक के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा, ये साइट हमारी जो है दूसरी वेबसाइट पर हमारे को रीडायरेक्ट कर, कर देगी। तो इसको आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद पेज लोड होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो हमारे को जो थोड़ा सा इंतज़ार करना है। तो इस तरह से नेक्स्ट पेज जो है खुल के इस तरह से हमारे को जो है शो हो जाएगा। अभी हमारे को क्या करना है कि यहाँ पर इंटर मोबाइल नंबर और इंटर कैप्चा, यानी आपको जो है अपना मोबाइल नंबर इसमें एंटर करना है मोबाइल वाले बॉक्स में, और जो नीचे कैप्चा दिया हुआ है वो कैप्चा आपको एंटर कर देना है। और पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हुए नीचे जो लॉगिन का ऑप्शन दिया हुआ है इसको हमारे को लॉगिन कर देना है। तो जैसे ही मैंने लॉगिन किया, हमारे जो मोबाइल नंबर इसमें एंटर किए थे उसमें एक 6 डिजिट की जो ओटीपी आ गई है। तो ओटीपी के 6 बॉक्स बने हुए हैं। आपको यहाँ पर जो है आपके पास जो ओटीपी रिसीव हुई है वो ओटीपी आपको यहाँ पर जो है एंटर कर देनी है। और एंटर करने के बाद नीचे जो सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है इसको हमारे को सबमिट कर देना है। तो मैं ओटीपी डाल के इसको सबमिट कर देता हूँ। जैसे ही हम इसको सबमिट करेंगे, सबमिट करते ही जो है नेक्स्ट पेज इस किस तरह से खुल के शो होगा। इसमें P O S B e passbook click here, तो इसमें जो क्लिक here का ऑप्शन है, क्लिक here वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही करूंगा नेक्स्ट पेज इस तरह से खुल के हो जाएगा। इसमें scheme time, account number, registered mobile number, captcha डाल के इसको कंटिन्यू कर देना है। तो मैं स्कीम नाम के ऑप्शन के ऊपर जैसे ही क्लिक करूंगा, आप ये, ये पोस्ट ऑफिस की जो है स्कीम में अगर आपका अकाउंट है तो आप जो है बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हो। जैसे पोस्ट ऑफिस का सेविंग अकाउंट, आरडी और time deposit, M I S, senior citizen, इसके बाद में P P F, S S A, N S C, K V P. तो अभी जो है मैं सुकन्या समृद्धि का जो है अकाउंट का बैलेंस मेरे को पता करना है, तो उसके ऑप्शन के ऊपर सामने मैं क्लिक कर देता हूँ।
यानी मैं इसको ही सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगर आपको और भी कोई पोस्ट ऑफिस में इनसे रिगार्डिंग जो स्कीम में दिया हुआ है यहाँ पर, इनको आप जो है और को भी सेलेक्ट करके और आप जो है उसका बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हो। तो मैंने स्कीम नाम में Sukanya Samriddhi Account को सेलेक्ट कर दिया। अभी आपको account number, registered mobile number और जो कैप्चा दिया हुआ है वो सामने जो वो कैप्चा वाले बॉक्स में आपको जो है कैप्चा एंटर कर देना है। और कैप्चा एंटर करने के बाद नीचे जो कंटिन्यू का ऑप्शन दिया हुआ है आपको उसमें जाके और कंटिन्यू कर देना है। तो दोस्तों इस तरह से आप पोस्ट ऑफिस के किसी भी आपकी जो है कोई भी पॉलिसी हो चाहे उसमें जो है आपको सेलेक्ट करके और उसका जो है आप इजीली अपने मोबाइल के द्वारा ही जो है बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हो। तो मैं कंटिन्यू के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। पेज को लोडिंग होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। अभी मैंने जो इसमें मो-, मोबाइल नंबर इंटर किया था उसके ऊपर एक ओटीपी आ जाएगी और वो जो ओटीपी के बॉक्स बने हुए हैं यहाँ पर मेरे को वो है ओटीपी इसमें इंटर कर देना है। और ओटीपी इंटर करने के बाद नीचे जो वेरीफाई का ऑप्शन है उसके ऊपर मेरे को क्लिक कर देना है। तो दोस्तों इसमें दो, दो ऑप्शन आ गए, बैलेंस इंक्वायरी और मिनी स्टेटमेंट। तो अभी हमारे को जो है इसका बैलेंस इंक्वायरी करना है, तो जो ऊपर जो बैलेंस इंक्वायरी का ऑप्शन है उसके ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा पेज लोड होगा और बैलेंस इंक्वायरी सक्सेसफुल और इस तरह से आपका बैलेंस शो कर देगा। तो दोस्तों इस तरह से आप Sukanya Samriddhi Account का जो है इजीली बैलेंस का पता कर सकते हो। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again.